हेलो गाईज, विल्कम तो मैं चैनल वीपेस ब्लोग दोस्तो कैसे आप सोग, उमीद करता हूँ कि अच्छे में दोस्तो जैसा कि आज का मेरा ब्लोग होने वाला है वो आपके फैया देखे दोस्तो आज हम आपको देखाएंगे कि वो कहा है, कैसा फ्लोट है और सारी बाते उसकी मैं आपको इस वीडियो में समधाऊंगा तो दोस्तो हम लोग अब बाइच चुके हैं कार में और हम चलेंगे साइट पे और आपको दिखाते चलेंगे कि कहा से कितना किलिमीटर दूर है जैसे एम्स से साथ किलिमीटर दूर है तो हम आपको वहाँ दिखाएंगे कि एम्स आगे और वहाँ से कितना किलिमीटर दूर है और रोड आपको दिखाते चलेंगे तो बने रहे यो वीडियो में तो गाई जैसा कि आप लोग देख रहा है है कि हम लोग एम्स के पास पहुंच गए और यहां से सिर्फ साथ किलोमेटर की दूरी पर हमारा प्लोट है तो अब हम वहां पर जाएंगे इसके अब हम कार में आ चुके और अब अब तो सर बताएंगे कुल जनकारी जो कि यहां पर है दोस्तों नमस्कार यहां गोरापूर क अकिल भारती अर्वेदिक संस्थान जिसे एम्स बोलते हैं है जहां हम लोग बरतमान में खड़े हैं यहां से शुनाहरा प्लाट जो इस आने वाली नौरात्री में अनमोल तोफ़ा अपने परिवार को दिया जा सकता है श्रोन भोमी होंस कुस्मही वाजार साइट मात्र सा किलोमीटर है अब हम एमस से आगे बढ़ते हैं यहां से करीब एक किलोमीटर दूर गोरकपुर एयर पोर्ड में लेगा मित्रों फिर हमारी मुलाकात उहां होगी दोस्तों यह कुस्मही का जंगल है जो पूर्टा परियावरान से लवालेज है यहां से अपने सपनों का प्लाट मात्र तीन किलोमीटर है चंद कदम की दूरी पर हम लोग बुढ़ियामाई मंदिर से है जहां लोग की अनेक मनोकामनायस चिद्ध होता है मुझे कितनी खुशी हो रही है कि अपने सपनों के प्लाट शौन भूमी हॉम्स पर पहुंचने वाला हो जहां शुद्ध प्रकिर्द की गोद में बैठेंगे दिल्ली बंबई के प्रदूसर्ण से उब चुके लोग सरकार दोरा निड़े लेना पड़ रहा है कि तीन दिन चार दिन वहां बंद किया जा रहा है आड़ और इवेन करके गालियां चलाई जा रही है मेरे मित्रों तेजी से विक्सित हो रहा गोराकूर में भी आने वाले दिनों में यही होने वाला है जिसके लिए हमको आज ही सचेत हो जाना चाहिए आज ही हमारा सपनों का वश्वाणिम प्लाट वा जमीर होना चाहिए जहां प्रयाबरा से भरपूर आक्सीजन हो बच्चों को खेलने का प्रयाप्त पार्क हो बिमारियां दूर दूर तक जहां ना हो ऐसे शोड़ भूमी होम्स परमलोग पहुंचने वाले हैं एक तीन एकर की साइड में मेरे मित्रों तीन तीन प्ला तीन तीन पार्क ओभी छेच्छे हजार स्क्वार फिट के दिया गया है जहां जहां शुवा शाम द्यायाम करके अपने श्यहत को अच्छा किया जा सकता है मेरे मित्रों वा खुशी का पल आ गया हम लोग बुढ़िया माई गेट पर पहुंचने वाले हैं वा बुढ़िया माई जिसके तालाव की सफाई उत्तर प्रदेश के बर्द्वान मुख्यमंद अब आप देखेंगे यह बुढ़िया माई मंदिर का गेट है बोलो बुढ़िया माई की जै तेरी मुढ़िया माई की जै मैया बुढ़िया माई की जै यहां से मेरे मित्रों बुढ़िया माई हम लोग जाते हैं जहां शारी मनो कामनाएं शिद्ध होती है मन से मांगा गया हर असिरवाद को मापूरा करती है बुडिया माई मंदिर से मात्र 500 मीटर की दूरी पर संकर नर्सिंग होम है वह संकर नर्सिंग होम जहां हजारों युवक वतियां प्रसिच्छा पूरा करने के बाद हास्पिटलों में मरीजों की शेवाए करते है जहां से प्रतिपर्स अजारों युवक वतियां निकल कर हास्पिटलों में लोगों की सेवाए करते है इस संकर नर्सिंग होम से अपने सपनों का घर, अपने सपनों का प्लाट मात्र 2 किलोमिटर आ गया है चलिए आँ मारी कार्मा सुरू होती है शोण भूम होम्स के लिए यहां करना जेकी प्रपाठी नर्पिंग कालेज है यहां करना शोण होम्स मार्ट तो किलो मिटर दूर रह गया है कि यहीं से चंद्र प्रिक्वार का आफिश मार्ट वाला है कि यह जो सक्टर किरा हुए है मेरे मित्रों यहां आस्ते ही काम चुरू होने है यह शोण घूमी होम्स का आफिश रहेगा इतके ठीक सामने कि जो राष्टा गया है कि यह जो तरफित तरफित राष्टा गया है यहां कि अपने शक्तमे का आवाज और प्लात आने वाला है कारवा सुरू करते हैं अब हम यहां से निकलते हैं शोण भूमी होम्स प्लाटिंग के पास देखिए यहां से हम लोग कस्या रोड में कुस्मी बाजार से जेपी करनल नर्सिंग काले से अपने प्लाट के तरफ हम लोग चल दिये हैं मुख्य रोड से मात्र दो किलो मीटर की दूरी पर केसो टेक्नो कैंपस है जहां आल लाइन परिच्छाएं होती हैं बहुत बड़ा नवल्स एकेडमी मीना आइटी आई दुर्गा पबलिक स्कूल और पियम कालेज एजुकेशन का हब हो चुका कुश्मी बाजार में इस्तित्पनाया साइट यह कहीगी जगह प्रतेक सपनों को शाकार करता हुआ तो दोस्तों अब हम लोग पहुंच चुके हैं प्लोट पे जो कि अभी यह रोड है यहां से हम लोग वहां से आये थे उधर रोड है में रोड वहां से है और हम लोग इधर आए यह 40 फूट का रोड बनेगा और यहां से हम लोग अंदर प्लोट में जाएंगे जो कि उधर आप लोग देख रहा होंगे कि उधर अपना प्लॉट है हम आपको अब比較 के हैं वहां से आये थे हैं और यह रोड बनेगा पूरे 40 फिट का चोड़ा और हम अब चलते हैं आगे की प्लोट में और आगे आगे आप लोग देख रहे हैं यहीं जंगल है कुस्मी जंगल जो की गोरकपुर में इस्थित है और हम आपको दिखाते हैं अब रोड का सीन और यह अपना प्लोट है जो कि आप लोग देख रहे हैं जो कि यहां से शुरू हुआ है और उधर कोने तक है बहुत आगे तक प्लोट है जो कि आप लोग देख रहे हैं पूरा प्लोट फानबुमी होंस का और आप यहां पर आके अपने सपनों को सकार कर सकते हैं इस नौरा प्लोट पंच चुक हैं और यहां पे Sir हैं मैं हैं उनसे कुछ जनकारी लेंगे इस प्लोट के बारे में कितना में मिलेगा कैसे क्या है और शारी जनकारी हम एक ही वीडियो में आपको बताएंगे और इस नवरात्री आपको मिलेगा एंसरे सुखिमर है आपको घ интम है ऑप्टो करें सर तो यह जो सामने दिख रहे हैं वहीं सारी जनकारी अपको देंगे जनकारी और यहां पर कुछ लोग आए जो कि जमिनके बारे में डीटेल देने हैं और हम आपको देने अन Gerald吧 पुष्क बाताते हैं सबसे पहले हम इनका पड़िचय जानते हैं कि नमस्कार हम रमेश मडितिर पाथी जुकि मेरे मन में बहुत दिनों से एक शपनों का वह प्लाट और आवास देने का मेरे मन में था जबसे दिल्ली में शुना कि पटाके छोड़ने से गाड़ियों के प्रदूसर से तिन तिन चार चार दिन दिल्ली जैसा महानगर देश की राजधानी को बंद करना पड़ रहा है तेजी से हो रहा है गोरपूर के विकास को देखते हुए मेरे मन में आया कि वह दिन बहुत जल्दी गोरपूर में भी आने वाला है कि जब लोग प्रकिर्थ के गोध में बैटना चाहेंगे अपना आसियाना शुद्ध बाताबरने बनाना चाहेंगे ऐसे में मैंने जमीनो का जब तलास शुरू किया तो कुस्मी में रोड से मात्र दो किलो मीटर दूर बहरामपूर जिसको हम कुस्मही साइड शौरभूमी होम्स के नाम से जानते हैं तीन एकड में इस तरह का प्लाट मैंने डेपलप किया कि सुद्ध जंगल का अक्सीजन से भरपूर हवा मिले और रास्तों का हमने वह जाल बिछाया कि गालियां कहीं से बैक ना करना पड़ा है आपको यह बताते हूं मैंजे बड़ी खुशी हो रही है इधर देखिए आप कोना दिखाई दे रहा है एक सतावन सो स्क्वाइर फिट पर हमने वहां एक पार्क दिया है यहां देखिए जहां इटा रखा हुआ है 55 स्क्वाइर फिट में वहां मैंने एक पार्क दिया हुआ है इधर देखिए जंगल के किनारे 6,000 स्क्वाइर फिट में एक बड़ा सा पार्क वहां मैंने छोड़ रखा है जैसा कि हम बता रहे थे कि मेरे ड्रीम प्रोजेक्ट में सेहत पर विसेश ध्यान रखा गया है बच्चों के एजूकेशन पर विसेश ख्याल रखा गया है क्योंकि कुस्मी बाजार आज के डेट म में एजूकेशन हब हो चुका है जिसमें हमने तीन पार कभी आपको मैंने बताया और बड़ी मुझे खुसी हो रही है कि देखिए हैं इतने धेर सारे कस्टमर भी आ चुके हैं मेरे आईए थोड़ा कस्टमरों को बताते हैं अपने भगवान अतुल लेगरांकों को बताता हूँ कि कैसे कैसे अंहां रास्ता है फेड़ंव कर देखिए जहां से 40 फिट रास्ता मेरा बंद हुआ है जास 40 पीट रास्ता दिखाई दे रावगा जास मेरा प्लाट तुरू हुआ है उसके बाद अपने पूरे प्लाट में 25 पीट का रास्ता मुख्छ दिया हूँ जो प्लाट के चारों तरफ से घुमते हुए पार्कों से जोड़ते हुए फिर उसी 25 पीट की रास्ता में जाके म तो एक दूसरे समय ने link up कर दिया है कि जाविद जी कर बताये कैसा प्लाट लग रहा है अच्छा प्लाक शुन्दर है साकम जी कि यहां आने के बाद आपका मन क्या हो रहा है बहुत बढ़िया लोकेशन है बहुत बढ़िया प्लाट है सारी चीजे यहां से सिछ्छा और यातायाद सारी बेवस्ताइं और शुद्रूब से प्रकिर्थ की गोद में आप हैं चारों तरफ हर्याली है इधर इधर जंगल किन कि यहां मेरा फर्स्ट कि यहां का कुस्मी साइट का काम है और सेकेंड यह जो बढ़ा आपको छेट वेकड़ दिखाई दे राए भूम इसको हम दुलहन की तरह से सजाने के बाद सारी शुद्राएं देने के बाद यहां मैं चाहता हूं कि यहां के कस्टमर मेरे इतने का प्लाट ततकाल निकल जाए इस प्लाट के अंदर पूरा इंटरलाकिंग कराऊंगा प्लाट को खुब सुंदर दुलहन की तरह सजाए जाएगा इसमें 25 बिजली का पोल लगवाया जा रहा है हम बिजली की विशु भीजा दूंगा और एक चीज और बताने को मझे पुला था परमपुज योगी आधितनाथ जो प्रदेश के दोसरी बार मुख्यमंद्री चुने गए हैं जो आपको जंगले किनारे नाला दिखाई दे रहा होगा गोंती फ्रंट रीवर के आधार पर इस नाले के किनारे 30 फिट का नाला और दोनों तरफ 20 फिट का शुंद और या मेरे प्लाट से तच करती हुए जारा मेरे लिए कितनी खुशी की चीज है जैहिंद जैभारत जैश्वर्ण भूम हम तो इस प्लोट का रेट जानने के लिए उपर दिये गए नंबर पे कॉंटेक्ट करे और जाने इसका असली प्राइश तो जैसे कि आपने देखा प्लोट बहुत ही अच्छा प्लोट है इतना सस्ता प्लोट आपको गुरा-खुल में कहीं नहीं मिलेगा और बहुत ही बढ़ी अप्लोट है यहां पे एजुकेशन है बहुत सारे स्कूल है कॉलेज हैं और आपको लेना होगा तो डिस्क्रिप्शन में नंबर है इसकेन पे नंबर है आप कॉल करिए अपना प्लोट बुक करिए आके देखिए और ऐसा प्लोट हमको नहीं लगता है कि गुरा-खुल में इतना सस्ता आपको कहीं भी मिलेगा तो आईए इस प्लोट क सेफ 10 किलोमेटर की दूरी पर उस टाइम मेरे को ध्यान नहीं आप ध्यान आया तो मैं आपको अभी बता रहा हूं तो मिलता हैं फिर अगली वीडियो में तब तक लिए दन्यवाद लाइक किरेगा शेयर करेगा और सबस्क्राइब करेगा मेरे चैनल खो तो मिलता हैं फिर अगली वीडियो में एक किसी नए व्लोग के साथ लान वाद